डियर फ्रेंड्स, ये छत के ऊपर टोटल सेवन कोटिंग का वर्क हुआ है, आपको मैं ये दिखा रहा हूँ। इस पर जो है ग्लास फाइबर लगा हुआ है, जो ब्लैक ब्लैक आप देख रहे हैं लिक्विड रबड़ है। लिक्विड रबड़ के ऊपर जो है मल्टी कलर इसको किया जाएगा। तो इसकी अलग कोटिंग की जा रही है। टोटल सेवन कोटिंग का लास्ट कोट चल रहा है, इसका फाइनल कोट हो जाएगा। जो आप वाइट देख रहे हैं ये पॉलीमर है। पॉलीमर का जो रंग होता है वाइट होता है, लेकिन उसमें स्टैंडर्ड मिला के अलग अलग रंग को किया जा सकता है। आपका छत पुराना पड़ चुका है, छत जर्जर की स्थिति में पानी टपकता सिलेंडर आता है, छत का सीलिंग वगैरह गिरने लगा है, सरिया में जंग लग चुका है और बराबर आप परेशान रहते हैं। छत के ऊपर बहुत सारे ट्रीटमेंट आपने करा लिया लेकिन वो सही नहीं हुआ, तो एक बार आप सेवन कोटिंग अपने घर में ज़रूर कराएं। सेवन कोटिंग में क्या होता है मैं आपको प्रोसेस बता दूं। सबसे पहले इसमें छत की क्लीनिंग की जाती है, अगर पुराना पड़ जाता है। लोग क्या करते हैं कि छत के ऊपर सीमेंट की चट्टी वगैरह डालते डालते उसको इतना मोटा कर देते हैं कि उसमें जो है पानी और ज़्यादा जाने लगता है और वो पपड़ी बन के उखड़ने लगता है, तो उसको ठीक से साफ़ कर लेना है। उसके बाद साफ़ करके प्राइमर आता है, waterproofing केमिकल है, प्राइमर को पूरा ठीक से लगा देना है छत पे, उसको छोड़ देना है सूखने के लिए। तो उसके बाद सीमेंटेटियस ट्रीटमेंट करना है। सीमेंटेटियस ट्रीटमेंट जो होता है तीन से चार कोट में होता है, प्राइमर लगता है, पेस्ट लगता है और उसके ऊपर दो कोट और लगता है। ये जो चार कोटिंग होती है टोटल अलग अलग केमिकल से किया जाता है। एक्रेलिक का जो परसेंटेज होता है इसमें टोटल अलग होता है, twenty percent, thirty five percent, fifty percent acrylic के साथ में किया जाता है। कई लोग ऐसे क्या करते हैं कि एक ही केमिकल को लगा देते हैं, छत पर भी लगा देंगे, बाथरूम में भी लगा देंगे, हर जगह लगा देंगे, तो कहीं ना कहीं waterproofing फेल हो जाती है। तो सीमेंटेटियस ट्रीटमेंट टोटल तीन से चार कोट किया जाता है। उसके बाद जब ये सूख जाएगा उसके बाद इलास्टोमेरिक का काम शुरू हो जाएगा। सीमेंटेटियस में केमिकल के साथ में सीमेंट और पानी मिला के ट्रीटमेंट किया जाता है। इलास्टोमेरिक में सीमेंट नहीं यूज किया जाता है, ग्लास फाइबर को सैंडविच किया जाता है सीमेंटेशियस और इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट के बीच में। तो इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट जो होता है ये लिक्विड रबड़ के यूज किया जाता है। लिक्विड रबड़ से क्या होता है कि इसमें क्रैक वगैरह नहीं आता है और पानी को जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी होती है उसको कम कर देता है। अभी आपको मैंने दिखाया था क्रैक था छत पे, बगल में ये सब वेस्ट निकाला गया है, वेस्ट निकाल के एक जगह इकट्ठा किया गया है। तो ये क्रैक वगैरह को फिल करके उसके बाद जो है इस पर टोटल इलास्टोमेरिक वर्क शुरू कर दिया गया है। जो कंपनी की सर्विस है waterproofing सर्विस पूरी delhi में अवेलेबल है, india में अवेलेबल है। india में आप किसी भी स्टेट से हैं, delhi में आप कहीं से भी हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं और चाहें तो अपने घर की waterproofing भी करा सकते हैं। आप चाहें तो इसको मल्टी कलर में कर सकते हैं, जैसे टाइल्स कोटा स्टोन का डिज़ाइन होता है, कई लोग अपने छत पर बनाते हैं, बहुत ही बेहतरीन होता है, उसमें भी वर्क हो सकता है। अगर आपको छत के ऊपर टाइल्स लगाना है, कोटा स्टोन लगाना है, तो उसको लगाने से पहले भी ये काम कर सकते हैं। ये जो फाइबर लगा हुआ है, देखिए फाइबर पूरा लिक्विड रबर के साथ में पूरा एकदम ठीक तरह से चिपक गया है और इसमें डिफ्यूजन भी हो चुका है, यानी कि ये सूख जाएगा। उसके बाद इसके ऊपर आप चाहें तो टेस्टिंग करने के लिए पानी भी छोड़ सकते हैं, पानी दो तीन दिन छोड़ देंगे, इससे ये मालूम हो जाएगा कि waterproofing जो हुआ है सही हुआ है कि नहीं है, पंचर वगैरह है कि नहीं है। इसमें गोला भी बनाया जाता है, जो छत और वाल की ज्वाइंट होती है वहाँ पे गोला बना दिया जाता है स्लोप में, ताकि जो ज्वाइंट से पानी कभी कभार जाता है छत के अंदर, वो जाना वहाँ से बंद हो जाए। तो सेवन कोटिंग जो वर्क होता है इसमें टोटल सेवन कोट होता है और अलग अलग ट्रीटमेंट से टेक्सचर ट्रीटमेंट और इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट किया जाता है। कई लोग क्या करते हैं, इस सेवन कोटिंग में ही दो से तीन कोट करा देते हैं, छोड़ देते हैं, जो ज़्यादा दिन कारीगर नहीं होता है और कहीं ना कहीं ख़राब हो जाता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को शेयर कर दे। धन्यवाद।